टाटा 425 B.A.6 में बहुत ही शांदार लुक में ये टाटा की गाड़ी हमने यहां पर तयार किया है पंजाब की यह गाड़ी है और इसका फुल व्यू हम आपको यहां पर दिखाने वाले हैं कैसे इस गाड़ी का हमने फ्रंट बनाया है और कैसे हमने कैबिन का पांच छती कै पाल सिंग और मैं आप सभी का बहुत-बहुत स्वाग काता हूं हमारे यूटूब चैनल गिल्ट्रक बॉडी समाना पर सबसे पहले गाड़ी का जो फ्रंट है वो देखते हो पूरा ही स्टील में गाड़ी का फ्रंट आगे तयार हुआ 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 है लाइस का काम भी लग से हुआ है गाड़ी का जो तिर्चापन है वह भी हमने जादा से जाद रहे हुआ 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 है और माइलेज पर पूरा इफेक्ट डाले डवल आई-कैट्स यहां पर आपको सामने के तरफ मिलेंगे हैंड मेड हैंडल रहेंगे और यो शीशों पर रवड दी हुए ह लेड़ इंची हैवी रवड लाइफ टाइम के उसकी वारेंटी रहती है रवड की रही बात वाइपर मशीन यहां पर नीचे वाइपर मशीन सेट की हुई है वाटर जैट्स के साथ बीए सिक्स में सिर्फ गिल ट्रक बॉडी बिल्डर यह जो वाइपर मशीन ओवर आल इं हुए ताकि जो फ्रेंट के यहां पर ब्राइंट स्पॉर्स हैं वो ड्राइवर अपनी सीट पर बैठे दोनों ही साइट के ब्राइंट स्पॉर्स यहां पर देख सकता है जो सामने ग्रिल है उसको देख सेते हैं यहां पर मटैलिक हमने यहां पर गोल्डन की करकर किया है और यहां पर बात आगी मुच, यहां पर red लगाई ही है, बाकी यहीं पर देखने हो आप bumper, इसको भी हमने नए look दिया है, green metallic color किया है, साथ में यहां पर headlight है, वो plastic देखने हैं, उसकी safety के लिए यहां पर हमने heavy, यहां पर सरीय के साथ जाली बनाई हुई है, यहां पर भी company के तर हेड़ लाइट दी है जो बीए सिक्स में एर गेंडर है उसकी भी हमने सेटिंग द्वारा से की है गाड़ी का नंबर देखे तो पीवी टैन एच्पी 9625 गाड़ी का नंबर है माच्छी वाड़ा शहर की यह गाड़ी है पंजाब की कितनी है बाई ने सब रिजा पूरिया दीन्ट सा ब्रदर्स की यह गाड़ी है और अगर हम साइड कैबिन लुक की बात करें तो बहुत ही शांदार लुक है उपर जो लकड़ी का टूल वक्स हम गड़ां चड़ी का में साथ में हम यहां पर अंदर सरा पहर ओड़ांट रहा है यहां पर पाँचा चधर् हेवी पाँचछ अदर आपको यहां पर मिलेगी सिंगल पीस में हाँ पर मघ गार सेट्ट दिया हुआ है और साथistine चार इंची यहांपर देते हैंपको महाराजा गोड़ा आपको यहां पर मिलेगा यहां पर भी आपको स्टील की काम मिलेगा और जो हमने यह हैंडल्स बनाए है वो इसे साफ से हमने टेपर कियें ताकि यह भी हम खिटकी खोलें या खिटकी लगाएं जो मेरे एक फिंगर्स है उसके साथ तच ना हूँ छोट-छोटी बाद हो अब बहुत ही यहां पर जाना रहता है जो खिटकी बनी है वो लकडी प्लस लोहे के फ्रेम की खिटकी बनी हुई है यहां पर आप ट्राला भी लगा सकते हो कस्टमर ने यहां पर चदर लाइफ रहती है पूरा यहां पर हैवी काम हो जाता है यही पर बात करें इस्पेक्टर का लॉक यहां पर मिलेगा और यहां पर आपको टिचकनी यहां पर रहेगी लंबी चाबी वाला लॉक और साथ में यहां पर रेलेवे लॉक आपको यहां पर मिलने वाला है यहीं पर अंदर हम cabin के अंदर की बात करें तो cabin हम आपको अंदर से यहां पर दिखाते हैं पांच छता cabin हमने यहां पर अंदर से यहां पर आपको बनाया हुआ है तो उसका full review हम आपको एक बार पूरे interior के साथ दिखाते हैं सबसे पहले तो आजाती है गाड़ी की seats पांच इंची गद्दे के साथ यहां पर seats बनी हुई है और आगे देख सकते हैं आप जब भी हम पाउदानों पर चाहेंगे यहां पर भी आपको lights का बहुत अच्छी तरह से दिया हुआ है connector side देखने के लिए यहां पर mirror दिया हुआ है उसको lock unlock करने के लिए यहां पर छोटटा काम पहले से किया हुआ है पानी पीने के लिए यहां पर glass connector side के लिए driver side के लिए रखा हुआ है fire stop की option यहां पर रहती है और आगे देखते हो green grass की यहां पर badging हुई है magnetic boxes यहां पर आपको रहेंगे और यहां पर सामने देखते हो LCD screen यहां पर दी हुई है और यहां पर देखते हो गुरु साइवान का मंदीर बना हुआ है हार और साथ में दूफ अगरबती करने के लिए यहां पर भी आपको glass मिलता है यहींपर हम बात करें यहां पर seats में जो cut बना हुआ है जो gear lever है उसनी पर प्लिशन बहुत ही set की हुई है और आगे उसी साब से करें बात करें तो यहां पर cooler दिया हुए वहां पर cooler रख सकते हो यहां पर देखते हो अगली हम एक तो जैसे यहां पर coolers के में क्या problem आती है जो पानी वे रहा है जब गाड़ी चलती है तो चलकता है तो यहाँ पर हमने एक अलग काम किया है पानी आपका चलकेगा नहीं यहाँ पानी पानी यहाँ पर चलकेगा नहीं और गाड़ी का जो कैविन है वो गोल्डन लुक में तयार किया हुआ है पहले मौन नौर्म में यहाँ पर श्टील का काम होता है तो यहाँ पर अभी हमने गोल्डन स्टील इस्तिमाल की हुई है पांचा शता कैविन है यहाँ पर देखते हूँ बहुत हैवी फिनिश के साथ स साइड पाइप भी दिया हुआ है और यहां पर भी आपको डबल मुवाइल चार्ज रहा आपको यहां पर मिलेगा लाइट काम पीछे में वाइट लाइट और ब्लू लाइट आपको यहां पर मिलने वाली है अगर हम स्पीकर्स की बात करते हैं आप सोनी के जेवील के यहां आप यहां पर लगवा सकते हैं वह रह यहां पर और रहिए बात अगर हम बात करें हें साइड मियुत देखते हुए क drastically attacked का चलाना रहा आपको यहां पर जैनल फ्रचेशन लगा हुआ है और जो गाडी का जैबीघन है वह पूरी तरह से यहां पर लगड़ी और एंगलं आगे blowr box यहाँ पर बना हुआ है ये था ये पूरा ही cabin का overall review अभी हम आपको बात करते हैं body penduke में जैसे यहाँ पर मैं उत्रूंगा तो यहाँ पर foot step भृ अउics तरह से यह फुटFirst Reg ci लिए हुए ता कि मेरा पौल वेरा फिसल लास उसके लिए हम पर सरीय वेल्ड की हुए साथ में डवल फूट से अब हो कंपणी की तरफ से यहां पर मिलता है और जनरी हम यहां पर अगर बॉड़ी की बात करें तो सबसे जादा एक प्रॉब्लम आती है बी एसेक्स गाड़ियों में जो SCI system दिया हुआ है तो उसमें यहां पर cabin और body को joint करता है एड़ुआ उसमें जनरी बॉड़ी बिल्डर क्या करते है यहां पर चैनर लगा देते हैं एड़ुआ नहीं डालते लखड़ी है यहां पर नौ इची एड़ुआ डलता है तो वहां पर क्या दिक्कत आती है जाता है तो यहां पर मजबूती जब 9 इंची लकड़ी है तो उसको 4 इंची हमने less कर दिया तो यहां पर मजबूती obvious है कम हो जाएगी तो उसको देखते हुए यहां पर 5 mm का plate का यहां पर कोना दिया हुआ है ताकि जो angle है उसकी मजबूती पूरी रही और cabin की मजबूती हम अब एड़ूय के साथ नहीं करते उसका अलग से चार इंची चैनल पर ही यहां पर काम किया जाता है चेसिस से शुरुवात से ही रही बात बोड़ी का जो एंगल है सेल कंपणी का यहां पर एंगल लगवा पैंसर्ट एमेम छे एमेम का रेट्रो ट्रेप उरिजिनल 3M की यहा पर क्रॉस बना हुआ है दस गेज की बोड़ी की साइड चदर लगी हुए एक इंची नीचे से बेंड भी किया है तांकि फरश की मजबूती और ज्यादा यहां पर मिल सके दो इंची से एंगल सारा जालका लगाया हुआ है वी और यहां पर देते हो स्टील मड़गार्स हम हमने अंदर शिफ्ट कर दी है और उसी साब से किया है जो सिस्टम गर्म होता है तो बैटरी को कोई नुकसान भी नहीं करेगा यह सारा सिस्टम पहले से ही सोच कर चलते हैं इस साइड हमने यहां पर स्पेर खिटकी भी रखी है कनेक्टर साइड में उसका मैं आपको अंदर से व्यू दिखाता हूँ अंदर से हमने बॉड़ी का कैसे काम किया है यहां पर देख सकते हो आप अंदर में गाड़ी में जो लकड़ी का फर्ष लगा हुआ है और स्पेर पाइप स्पेर खिटकी और रही बात उपर बाड़े बत्ते तो टोटल उपर साथ बत्ते हमने यह यहां पर लगाए हुए हैं बैक की बात करें तो यहां पर तीन चैनल यहां पर बैक में लगे हो हैवी बैक यहां पर साथ में लिए दस गेज की चदर की बॉड़ी की चदर यहां पर बैक में आपको लगेगी मलेशिया साल का सारा ही काम को है चाहे बैक को गाड़ी की चाह यहां पर घाड़ी का फरश हो नौ इंची एड़ हम धाले हैं में बात क्या है एड़ CCP मैं आपको ँमाइशा पर आकुट आपको दिलता हूँ किया पान्च एंगल यहां पर पहले से हैं अगर हम जहां पर डवल angle कर देते, तो यह हमारी गल्पती होती, तो यहां पर हमने double angle रखा है, क्योंकि यहां پर 4 Beem यहां पर आ रहे हैं, तो double angle भी हमने उस हिसाफसे इस गाड़ी में किया है, क्यूंकि इस गाड़ीKY जो chasis है, वो एक fit बढ़ाई हुई है, इसरहे हमने डवल एंगल की हो प्लेसमेंट है इस गाड़ी में की है बाकिया आप लरो का डिजाइन देखते हो है वी लर फुल बॉड़ी है उपर चैनल लगा हुआ है डवल कुंडी बॉड़ी पर भी और यहां पर लर पर मिलेगी आपको यहीं पर देखते हो आप पीछे में यहां पर लाइट से काम किया हुए तांकि यहां पर पत्थर गारा पर गाड़ी जब चलती है तो उपर से पत्थर गारा गिरते हैं तो यहां पर लाइट स्टूर जाती है तो उसको यहां पर डूरिवेल्टी ज़्यादा बढ़ी रही तो उसके लिए यहां पर पार्टसा भी ल जाती है तो उसके लिए हैं पर रवर्ट मैट्स का पहले से ही काम दिया है डबलिंग का काम सेंटर में और साइड़ों पर यहां पर चार चार बोल्ट के साथ किया हुआ है पांच अमेम की प्लेट यहां पर चेशिस के पीछे दी हुए है बैक कैमरा सेंसर भी लगे हुए रि हैं पर गिफ्ट 2021 मिस्यू और रही बात हमूपर स्पेर फटे की यहां पर पांच स्पेर फटे लकड़ी के डाले हुएं कस्ट्मर जाता है तो लोहे के बनाने चाहता है लोहे की बन जाते हैं, अपनी अपनी सब की चॉइस होती है, और रही बात इस गाड़ी में यहां पर बैक में जो एंगल लगा हुआ है, यहां पर हैवी जाला दिल्ली जाला जिसको हम बोलते हैं, तो दिल्ली जाला पीछे से भी पूरा हैवी दियो है, 12 इंच की स्पेस में ह हमने यहां पर बनाया हुआ है, बोक्स देख सकते हो, यहां पर भी आपको स्पेर फटा बोक्स मिल जाएगा, जो गाड़ी में यहां पर भी हमने मैट से काम किया हुआ, ताकि दूल मिट्टी है टायरों की तो उपर फरश की तरफ ना जाए, गाड़ी में एक और बात, यह यहां पर भी आपको जोके हैं, और सामने भी आपको जोके रहेंगे, अगर हम पीछे की बात करें, तो यहां पर पीछे एडूए में हर एक तरा से आपको जोके काम, ज्यादत से ज्यादत जोके मिलेंगे, और चैसी से बढ़ाई हुई है, बिल्कुल पता नहीं चलेगा, यहां पर प्रेशर टेंकी थी, वो यहां पर नीचे हमने यहां पर दे दिया है, सेंटर में, और बिल्कुल भी आपको जब गाड़ेगा, जब टायर फटता है, तो बिल्कुल स्पेस आपकी पूरी मिलेगी, टेंकी आपकी प्रेशान नहीं करेगी, सेंटर में आ जाती है, और यहां पर यहां पर मिलने वाला है अगर हम इस गाड़ी के यहां पर डीजल टेंकी की बात करें तो यहां पर भी आपको डीजल टेंकी की सेफटी के लिए हमने यहां पर अच्छी तरह से यहां पर दिली जाला बनाया हुआ है और साथ में एड़ ब्लू टेंक भी तो सरीय काम किया हुआ हर एक यहां पर डबल एंगल के पास ताकि पूरी मजबूती आपकी यहां पर मिल सके यही यही बात आपकी connector side में, driver side में तो driver side में भी आपको यही कोड़ा मिलेगा और सबसे बड़ी तकलीफ हाथ ही जब गाड़ी चलती है तो क्या होता है पीछे यहां पर company के mats रहते हैं वो थोटे से तूट जाते हैं तो उसकी safety के लिए भी यहां पर हमने पत्ती लगाई हुई है ताकि यह हिलेंग side mats दिये हुए है और openable हैं अगल कलको किसी ने आगे steering का काम करना है जा कोई और pipe का काम करना है तो यह mats आप खोलकर द्वारा refit कर सकते हैं नट बोल्ट का ही काम दिया हुआ है यह था जी इस गाड़ी का overall body का और cabin का review अगर आपको इस गाड़ी की वीडियो अच्छी लगी झाल के